आपने पिछले छह आठ महीने से जब से कोरोना हुआ है, ministry of AYUSH government of India की डायरेक्शन है कि गिलोय वटी लीजिए। तो गिलोय वटी को कोरोना की प्रिवेंशन में, इम्यूनिटी सिस्टम को बढ़ाने में, इम्यूनो बूस्टर के तौर पर बड़ा पॉपुलराइज हुआ है। तो कोरोना से बचने के लिए तथा सभी प्रकार के फ्लू, सभी प्रकार के फीवर्स, खास करके मलेरियल फीवर या कोरोना के साथ एसोसिएटेड फीवर, उससे बचने के लिए और हो जाए तो उसके इलाज में गिलोय वटी, गिलोय जो है टीनोस्पोरा कार्डिफोलिया होता है, गुड़ूची भी बोलते हैं, अमृता भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें अमृत जैसे गुण हैं और ये उसका एक्सट्रैक्ट है। यानी कि हमारी जो एक गोली है वो 500 मिलीग्राम की है, तो 10 ग्राम गिलोय के बराबर ये हमारी दो गोलियां हैं। तो ये दो गोलियां गिलोय की सुबह लेनी है, दो शाम की लेनी है। तो ये कोरोना वायरस या मलेरिया फीवर या और भी दूसरी प्रकार का जो फीवर बुखार है, उनसे किसी भी तरह का फीवर है तो उससे बचने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं गिलोय वटी का। डायबिटीज पेशेंट के लिए या यूरिनरी डिसऑर्डर के लिए ये बहुत अच्छा। देखिए आजकल हर तीसरा चौथा आदमी या शुगर उसको है या होने वाली है या बॉर्डर लाइन पे है, तो पहला उसके लिए प्रोडक्ट करक्यूमन है और दूसरा जो है गिलोय वटी है। तो डायबिटीज से बचने के लिए या डायबिटीज हो गई तो उसके इलाज के लिए ये गिलोय वटी का प्रयोग करते हैं। लिवर डिसऑर्डर्स और जॉन्डिस होती है, पीलिया, उसके लिए गिलोय वटी है। और यूरिक एसिड बढ़ जाता है, जोड़ों में पेन होती है तो गोट बोलते हैं। यूरिक एसिड बढ़ने से किडनी डैमेज होने का भी डर होता है और स्टोन बनते हैं उससे। तो उससे बचने के लिए गोट नाम की बीमारी होती है, गोट, उससे जोड़ों की दर्द भी होती है, गोटी आर्थराइटिस, उससे बचने या चिकित्सा के लिए भी गिलोय वटी का हम प्रयोग करते हैं। हार्ट डिसीज, आई डिसऑर्डर्स और एसिडिटी, खट्टे डकार जलन, उस, उससे बचने के लिए भी हम इसका प्रयोग करते हैं गिलोय वटी का। इस प्रकार स्किन डिसऑर्डर्स में भी गिलोय की बात यह है, इसको अमृत का, अमृता कहा हुआ है कि अमृत जैसे गुण है इसमें। ये गर्मी का भी इलाज करती है और ठंड का इलाज भी करती है। यानी कि गिलोय वटी जिसके हाथों पैरों में जलन हो रही है, आंखों में जलन हो रही है, जेनिटल्स में जलन होती है, पेशाब में जलन होती है, उन मरीजों के लिए भी बहुत अच्छी है ये। और जिनके जोड़ों में दर्द है, कमर में दर्द है, उन लोगों के लिए भी ये गिलोय वटी अच्छी है। तो ठंड वाली बीमारियां भी और गर्मी वाली बीमारियां भी, दोनों के लिए हम गिलोय बटी का प्रयोग कर सकते हैं। गिलोय बटी जो है इसको गुड़ूची घनबटी भी कहते हैं, तो इसका हार्ट केयर के लिए भी अच्छा उपयोग बताया, एसिडिटी के लिए भी उपयोग बताया, डायबिटीज के लिए प्रयोग बताया, लिवर।